कांग्रेस का मिशन 2024 क्या है? अगर चार लाइनों में आपको समेटना हो तो ये मिशन क्या है और उसको पूरा करने का रास्ता क्या है?
अंजना जी, 24 की तो बात करेंगे, हमारे दो बहुत ही काबिल साथी भी मेरे साथ हैं, पर पहले ज़रा आज की बात कर ली जाए, aaj tak की बात कर ली जाए।
बिल्कुल।
अभी थोड़ी देर पहले मैं पार्लियामेंट में था, जो कुछ सुबह से आज पार्लियामेंट में हुआ, आज हम बरसी मना रहे थे, 22 साल पहले आज ही के दिन हमला हुआ था पार्लियामेंट, जो लोकतंत्र का मंदिर होता है। सुबह श्रद्धांजलि दी और दोपहर में 1 बजे के करीब, पिछली बार तो कोई लोकसभा और राज्यसभा में घुस नहीं पाया था, हमारे बहादुर जवानों ने उन्हें वहीं रोक लिया था, लेकिन इस बार तो लोकसभा में, दर्शक दीर्घा में और दर्शक दीर्घा से फिर लोकसभा के अंदर जहां हमारे सारे सांसद बैठते हैं, वहां तक दो लोग प्रवेश कर गए। और अंजना जी विश्वास करिए, जब पुरानी बिल्डिंग छोड़ के जा रहे थे हम लोग तो बड़ा दुख था, पर यह कहा गया था ये नई बिल्डिंग सुरक्षा के दृष्टिकोण से अभेद किला है। अब वो अभेद किला तो सांसदों के लिए हो गई है, पर उनके लिए नहीं। और पहली बार मेरे ख्याल से शायद आज़ादी के पहले एक आध बार हुआ था या ना हुआ हो, ब्रिटिश हुकूमत में था, वहाँ वो गए नहीं, उन्होंने बाकायदे बम फेंका, धुआं उड़ाया, पाउडर फेंका, जिससे भी धुआं निकला हो। तो सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ मुद्दा है, वहाँ पर इस सरकार अगर संसद की हिफाजत नहीं कर सकती तो इस संसार, इस सरकार से देश की हिफाजत की उम्मीद क्या करें। हमें तो ऐसा लग रहा था कि आज जैसे पुलवामा का रिहर्सल कर रहे थे। इत्तेफाक देखिए ना, दिन कौन सा चुमा, प्रधानमंत्री जी गृह मंत्री जी आज शपथ दिला रहे हैं, वो है नहीं पार्लियामेंट के अंदर, और उसके बाद वहाँ पे धमाका किया जा रहा है। तो कहीं पुलवामा का रिहर्सल तो नहीं हो रहा आने वाले अगले 1 2 3 महीने में दिखे।
मैं समझी नहीं, पुलवामा का रिहर्सल कैसे सर?
अब ये तो समय समझाएगा, लेकिन अभी मैं अपने को यहीं तक कन्फाइन रखता हूं कि लोकसभा जो दुनिया में भारत देश की सबसे सुरक्षा की जगह, जहां सारे सांसद निर्वाचित बैठते हैं, अगर उसकी सुरक्षा ये नहीं कर पाते तो फिर इनसे देश की सुरक्षा की उम्मीद क्या करें। तो ये बड़ा भारी मुद्दा होगा चुनाव में। हम सिर्फ अपनी बात इतनी कह लें कि सरकार की असफलताएं आर्थिक मोर्चे पे, बेरोजगारी पे, महंगाई पर, और जो 10 साल पहले काले धन का वादा किया था आएगा, तो इंतजार ही कर रहे हैं। आपका पहुंच गया हो 15 लाख तो मैं नहीं जानता, मैं तो इंतजार कर रहा हूँ। 2 करोड़ रोजगार का इंतजार मैं एक कॉन्स्टिट्यूंसी रिप्रेजेंट करता हूँ, बहुत दिनों तक करता रहा हूँ, वहाँ के लोग कर रहे हैं, देश के लोग कर रहे हैं, कुछ मिला नहीं, महंगाई बढ़ती जा रही है। आज ही देख रहा था खुदरा मूल्यों की महंगाई बढ़ी। तो ये सरकार हर मोर्चे पे असफल है। हम किसानों के लिए, ख़ासतौर से नौजवानों के लिए, मजदूरों के लिए और देश की मध्यम एमएसएमई के लिए हम एक निश्चित स्वरूप लेके जनता के बीच जाएंगे और हमें पूरी उम्मीद है कि हमारा जो गठबंधन है, ये गठबंधन इंडिया का 2024 में सरकार बनाएगा।
पवन जी, <clears throat> बहुत सारे बिंदु इन्होंने गिनाए और बहुत सारे बिंदु पर आप लोग घेर भी रहे थे bjp को, सरकार को, लेकिन कर्नाटक में जो जीत आप लोगों को मिली और लगा कि जैसे तस्वीर बदल रही है देश की राजनीतिक हवा की, उसमें पांच राज्यों के चुनाव आते आते हिंदी हार्टलैंड से आप वाइप ऑफ हो गए, यानी हटा दिए गए। तेलंगाना, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, इन तीन राज्यों में अब आपकी सरकार बची है, bjp की बारह राज्यों में हो गई है। ये क्या इशारा करता है? वो कौन सी चीज है जिसकी वजह से bjp आपको लगता है छत्तीसगढ़, राजस्थान, एमपी जीत गई?
अंजना जी, ये बात सही है कि जो नतीजे थे वो हमारी आशानुसार नहीं आए, न आपकी आशानुसार एग्जिट पोल्स सही रहे, न हमारी आशानुसार नतीजे सही रहे। आपको और हमें दोनों को आत्ममंथन करना चाहिए। लेकिन इस बात का गर्व ज़रूर है और एक संतुष्टि है कि जो हमारा वोट शेयर है वो 40 परसेंट के आसपास अभी भी बना हुआ है। तो आप ये कह दें कि उत्तर भारत से कांग्रेस का सफाया हो गया, वो गलत है। हाँ, दक्षिण भारत से भाजपा का सफाया पूरी तरह से हो गया है और उत्तर भारत में 40 परसेंट पे आज भी हम खड़े हैं। तो इससे ये साबित होता है कि पूरे भारत में शायद कांग्रेस इकलौती ऐसी पार्टी है जिसको आप पैन इंडिया पार्टी आज कह सकते हैं। लेकिन इसके साथ मैं एक लाइन और बोलना चाहूँगा, जिस तरह का मीडिया नरेंद्र मोदी जी को मिला है, बड़े किस्मत वाले हैं, कसम से कह रहा हूं, इतनी अच्छी किस्मत लेकर ये प्रधानमंत्री आए हैं। ऐसा मीडिया आप हमें एक महीने के लिए दे दीजिए और सात दिन के लिए ऐसी एजेंसीज दे दीजिए, ED, CBI, income tax, CAG, सात दिन के लिए एजेंसीज और एक महीने के लिए aaj tak. तो यही मांग रहे हैं आपसे।
अच्छा, मतलब चुनाव आपको लड़ना है, चुनाव आप हारे और सारा का सारा दोष आपको अभी भी लगता है कि मीडिया, एक सेकंड सर, एक सेकंड, अब सवाल नहीं पूरा होने देंगे कि सारा का सारा दोष आप मीडिया पे मढ़ दें, आप मढ़ दें कि एजेंसीज की वजह से हुआ।
और फिर देखिए उसके बाद क्या होता है। नहीं साहब, चुनाव चुनाव चुनाव,
अरे एजेंसीज की कार्रवाई तो इलेक्शन वोटिंग के जस्ट पहले छत्तीसगढ़ में हुई, फिर भी जनता ने
देखिए पहली बात तो ये कि मैं आपको दोष नहीं दे रहा, मैं तो श्रेय दे रहा हूं।
नहीं नहीं आप गलत कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, क्यों ले श्रेय?
आप श्रेय लीजिए, आपको, आपको लपक के श्रेय ले लेना चाहिए।
नहीं, आपको लेना चाहिए कि आप राहुल राहुल करते हैं लेकिन राहुल जी जिता नहीं पाते हैं।
ये श्रेय आप, आप मोदी जी को श्रेय मत दीजिए।
आप राहुल राहुल करते हैं, राहुल जी जिता नहीं पाते हैं, फिर वही हारते आप हैं और कहते किसी और ने हरा दिया।
अरे मेहनत आपकी और फल ले रहे हैं मोदी जी, ये अच्छी बात थोड़ा ही है। मेहनत आप करते हैं, सत्ता में वो बैठे,
नहीं, आपको ऐसा लगता है, आपको ऐसा लगता है कि मेहनत हम लोग कर रहे हैं, वो पार्टी करती है, वो पार्टी करती है, वो पार्टी करती है जो जीतती है।
हम पूरी मेहनत कर रहे हैं, आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं है। नहीं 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 नहीं, ऐसी बात नहीं। देखिए देखिए देखिए, 2000 अंजना जी 2014 तक मैं अभी दे रहा हूं सारे सवाल जो आप नहीं पूछोगे उसका भी जवाब दूंगा।
क्यों जब आप कर्नाटक में जीते तब भी हमारी मेहनत थी। नहीं नहीं, अब मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना, जब आप कर्नाटक में जीते तब भी मीडिया की मेहनत थी।
रुकिए ना आप, रुकिए ना।
नहीं, जो पूछ रही हूं वो बता दीजिए ना।
नहीं नहीं, मैं उसका भी दूंगा और जो नहीं पूछेंगी वो भी दूंगा, रुकिए आप। पहले 2014 तक क्या होता था, पार्टियां चुनाव लड़ती थी, मीडिया निष्पक्ष एक भूमिका निभाता था। 2014 के बाद एक इकोसिस्टम चुनाव लड़ते हैं, एक तरफ अकेली विपक्ष, दूसरी तरफ media, agencies, social media, political party. अब आप देखिए कितनी लेवल प्लेइंग फील्ड है क्या ये। तो ये कह देना, तो मैं तो आपको सिर्फ श्रेय दे रहा हूं, आप इसमें श्रेय लीजिए, कोई गलत बात नहीं है इसमें श्रेय लेने में।
धूल चेहरे पर थी, आईना पोंछता रहा, यही आपकी बीमारी है, यही आपकी बीमारी है।
अरे साहब, अरे साहब, देखिए ये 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 शेरो शायरी का जवाब तो मेरे साथी देंगे, बड़ा अच्छा देंगे, बखूबी देंगे, लेकिन कांग्रेस, आप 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 कह देते हैं,
धूल चेहरे पे थी, आईना पोंछता रहा। नहीं, वो भी देंगे, उनसे भी भिड़ेंगे, उनसे भी भिड़ेंगे, क्योंकि आप तो सिर पे आज बांध के आए हैं कि क्या बोलना है। लेकिन क्या आप इस मंच पे मुझे बताएंगे कि तीनों राज्यों में कांग्रेस की हार का जिम्मेदार कौन था? देखते हैं आज Pawan Khera कितनी ताकत और हिम्मत दिखाते हैं।
देखिए साहब, बहुत स्पष्ट है, जिस एजेंडा को लेकर हम लोगों के बीच में उतरते हैं, हो सकता है वो एजेंडा हम लोगों तक नहीं पहुंचा पाते, और पहुंचा क्यों नहीं पाते, फिर से मैं कहूंगा मीडिया, तो आप कहेंगे फिर हमारा नाम ले लिया।
लीजिए,
विपक्ष और मीडिया का चोली दामन का साथ है, आज का विपक्ष अनाथ है, ये आप मानिए। इसलिए कहता हूं हार किसकी है, रुक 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 जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, आप तो छह और ले आइए bjp के, उनको भी हम झेल लेंगे, आप चिंता मत करिए, आप सुन लीजिए पहले मेरी बात, पहले सुन लीजिए।
तभी हमने तीन कांग्रेस के नेताओं को मंच पर बिठा रखा है, तीन कांग्रेस पार्टी के नेताओं को हमने मंच पर बिठा रखा है। पवन जी क्या बात कर रहे हैं सर?
कांग्रेस हारी, आप ये बात कर रही है, अरे लोकतंत्र हार रहा है उसकी चिंता आपको क्यों नहीं है? ये जो चुनाव के नतीजे आते हैं इसमें तो चलिए एक पार्टी हारती है, एक जीत जाती है, आपका एग्जिट पोल हार जाता है, आप जीत जाते हैं, चलता है ये सब। लेकिन जो बड़ी हार हो रही है वो लोकतंत्र की हो रही है, उस पर आपका ध्यान क्यों नहीं है? कैसे चुनाव आयोग बनेगा, आपने देखा कल पार्लियामेंट में, क्या इस तरीके से चुनाव आयुक्त बनाए जाएंगे?
अगर ये कांग्रेस सरकार के दौरान होता तो आज नेशन विथ अन्ना करके अंजना ओम कश्यप सुबह से रात तक चैनल पे चलाती और सड़क पर अन्ना हजारे आ जाते। क्यों नहीं आते अन्ना हजारे? क्यों नहीं चलाती अंजना ओम कश्यप? बताइए मुझे जरा। ये स्थिति है आज इस देश की। इससे आप कब तक बच सकते हैं?
स्थिति ये है।
अकेला अनाथ विपक्ष लड़ रहा है और हमें गर्व है कि हम लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे, मरने के दम तक लड़ते रहेंगे।